Hello everyone, राधे कृष्णा आप सभी को। यह है मेरे पास तुलसा जी की सूखी हुई लकड़ियाँ। जब तुलसा जी सूख जाती है तो उसको हम इकट्ठा करके एक पॉलीथीन में रख लेंगे और कार्तिक माह में जब कार्तिक आते तो इससे हम दिया बाती करेंगे और साथ में करेंगे हम इससे हवन। तो गाइस यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ तुलसा जी की लकड़ियों से हम कैसे हवन करते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स तुलसा जी की जो लकड़ियाँ होती है इससे हवन करना बहुत ही शुभ माना जाता है। माता लक्ष्मी का आशीर्वाद हमें शीघ्र ही प्राप्त होता है। यहाँ पे मैं आपको अष्टमी और नवमी के दिन जब हम अपने घर में हवन करते हैं वो कैसे करते हैं और साथ में तुलसा जी की लकड़ी के द्वारा मैं आप लोगों के साथ हवन सामग्री शेयर कर रही हूँ। तो गाइस यहाँ पे चलिए मैं दिखाती हूँ कि मैंने कौन कौन सी सामग्री ले रखी है। तो ये तो आपने देखी है कि तुलसा जी की सूखी हुई लकड़ियाँ हैं मेरे पास। तो यहाँ पे मैंने कुछ तुलसा जी की सूखी लकड़ियाँ ली हैं और यहाँ कुछ मेरे पास उपले हैं गाय के गोबर के। तो ये है गाय के गोबर के उपले जिस पे मैंने गाय का देसी घी डाल दिया है। तो यहाँ पे ये चीज़ें रखी है हमने, साथ में कपूर है हमारे पास, ये है पताशे और ये है लौंग के जोड़े साथ में, और ये है गूगल वाली जो दिया कहते हैं वो है मेरे पास। तो गाइस यहाँ पे हवन सामग्री लिए तो हवन सामग्री हम घर पे भी बना सकते हैं, नहीं तो हमें रेडीमेड मार्केट में बहुत ईजिली मिल जाती है पूजा पाठ की दुकानों पे। और साथ में लेंगे हम ये गाय का देसी घी। तो सबसे पहले हम मिला लेते हैं इसमें हवन सामग्री के अंदर ये गाय का घी। तो इससे जब हम हवन सामग्री में डालेंगे, ये हम आहुति देंगे तो ईज़िली हमारी आहुति जागृत होगी। तो गाइस देखिए यहाँ पे मैंने ये जो गाय का कंडे लिए हैं उसमें मैंने घी डाल रखा है पहले से। तो अब हम कैसे करेंगे, पहले मैं आपको ये दिखा रही हूँ कि सूखी लकड़ी से हम हवन कैसे करते हैं। तो गाइस कार्तिक माह में यह हवन करना बहुत ही शुभ माना जाता है सूखी हुई तुलसा जी की लकड़ियों से। तो गाइस यहाँ पे देखिए मैंने जो ये सामग्री ली है ना सारी, ये सारी मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं इसमें किस प्रकार से आहुति देती हूँ और मंत्रों का उच्चारण कैसे करते हैं और कौन सा जाप करना चाहिए हवन करते समय। तो सबसे पहले यहाँ पे हम हवन सामग्री में जो घी डाला था मैंने, ये मैंने मिला लिया। तो आप जितनी बार आहुति देना चाहते हो उतनी क्वांटिटी में आप इस सामग्री को ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने आपको दिखाने के लिए यहाँ पे थोड़ी सी सामग्री ली, लेकिन ये 108 की मात्रा में लेना चाहिए, मतलब थोड़ी सी ज़्यादा लीजिए। और देखिए यहाँ पे तुलसा जी की लकड़ी के द्वारा दिखा रही हूँ मैं आपको। आप ये जो तुलसा जी की लकड़ियाँ ली है इसको ऐसे तोड़ लीजिए, छोटे-छोटे पार्ट कर लीजिए। इनको आप जो सूती धागा जिसे कपास कहते हैं उसमें भी लपेट सकती हैं, नहीं तो आप इसको ऐसे डायरेक्ट भी रख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने इस तरीके से ये सारी रख लिया और ये 108 रखेंगे तो बहुत ही अच्छा होता है। यहाँ पे देखिए जितने आप रखना चाहें उतने रख सकते हैं। तो मैंने इस तरीके से यहाँ पे छोटी-छोटी तुलसा जी की लकड़ियों को रख लिया है। और यहाँ पे जो मैं आपको ये सारी चीज़ें दिखा रही हूँ, इनका जो लाभ होता है ना गाइस, यहाँ पे आप लोगों के साथ वो भी शेयर करूँगी। तो यहाँ पे देखिए हमने घी डाल तो रखा पहले से, अब यहाँ पे हम ये जो तुलसा जी की लकड़ी लिए उस पर घी को अच्छे से लपेट लेंगे। तो ये एक एक करके भी आप डालिए, नहीं तो आप इकट्ठी भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसमें अच्छे से घी लगा लूँगी। तो इसमें तो हमने जो सामग्री डाली है इसमें तो हमने घी मिला लिया था, लेकिन हम तुलसा जी में घी नहीं मिलाया है। तो यहाँ पे हम घी भी मिलाएंगे तुलसा जी की सूखी लकड़ियों के अंदर। तो कि यहाँ पे हम 108 बारी करते हुए इसका जाप करेंगे, नहीं तो आप ये जो माला होती है, मेरे पास ये रुद्राक्ष की माला है, मेरे पास काफ़ी माला है, मैं आप लोगों के साथ कभी और वीडियो में शेयर करूँगी मैंने माला कलेक्शन। तो गाइस यहाँ पे देखिए मैं माला का जाप करती हूँ और माला को मैं इस प्रकार से पकड़ती हूँ अपनी, जैसे ये हिरनी मुद्रा कहते हैं इसको, इस तरीके से। और ये मेरे पास आ, माला फेरने वाली पोटली भी है जिसे गौमुखी भी कहा जाता है। तो इस प्रकार से मैं माला फेरती हूँ और अपने हाथ में ऐसे बांध लेती हूँ और अपनी ये जो तर्जनी फिंगर, जो मिडल फिंगर के बगल में जो एक पहली फिंगर जिसे कहते हैं तर्जनी, इसको मैं इस तरीके से बाहर निकाल लेती हूँ। इसमें अपने आप ही शेप बना हुआ है, आपकी उंगली उस माला से टच नहीं होनी चाहिए जाप करते समय। तो जितनी बार आहुति देंगे उतनी बार हम इस माला का एक माला का फेरेंगे, मतलब एक दाना फेरेंगे। तो देखिए यहाँ पे आप अगर माला फेर रहे हैं और कोई और आहुति देने वाला नहीं है तो आप बिना माला फेरे भी आप इस तरीके से आहुति दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने तुलसा जी की लकड़ियाँ लूँगी जिस पे मैं घी लगा लूँगी और एक एक मंत्रों का उच्चारण करते हुए। तो यहाँ पे जब हम कार्तिक माह में आहुति देंगे, हवन करेंगे, तो हम ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करेंगे और पूरा मंत्र बोल के एक एक करके आहुति देते जाएंगे। नहीं तो हरे विष्णु का जाप करेंगे, नहीं तो फिर हम जो गुरु मंत्र आपको मिला है या आप लेना चाहते हैं किसी से, या अगर आपके पास है तो आप उसका जाप करके इससे हवन कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे इस तरीके से मैं तुलसा जी की लकड़ियों के द्वारा हवन करती हूँ कार्तिक माह में। तो यहाँ पे हमारी ये कार्तिक माह का हवन हुआ। अब हम करेंगे देवी माँ का हवन। तो देवी माँ के हवन को हम कैसे करते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो जो, जो उपले लिए है उसमें हम ये तुलसा जी की लकड़ी नहीं डालेंगे, लेकिन ये जो बताशे होते हैं उसका भोग लगाते हैं देवी माँ को। तो देवी माँ को भोग लगाने के लिए अष्टमी और नवमी के दिन ये ज़रूर किया जाता है। तो यहाँ पे हम इस तरीके से अपने घर में करते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये दो पताशे लिए जिस पे मैंने दो लौंग के जोड़े रखे हैं और इस पर थोड़ा सा घी डाला है और इस तरीके से मैंने हवन करना स्टार्ट किया है। तो यहाँ पे मैं माला का जाप करूँगी। अगर कोई और माला का जाप कर रहा है तो आप स्वाहा करते हुए इसको इस मुद्रा में, जैसे मैंने ये पकड़ा हुआ आप देख रहे हैं, मैंने एक अनामिका फिंगर से और थंब से मतलब अंगूठे से पकड़ा हुआ है, इस तरीके से मैं आहुति देती जाऊंगी और स्वाहा करते जाएंगे। तो ये अगर आपको कोई मंत्र नहीं आता, लेकिन गायत्री मंत्र तो सबको आता है, तो गायत्री मंत्र पढ़ के आप 108 बारी आहुति ज़रूर दीजिए अष्टमी और नवमी के दिन। तो ऐसे पूजा करने से माता रानी का आशीर्वाद हमें शीघ्र ही प्राप्त होता है और माता रानी का आशीर्वाद हम पे बना रहता है।
घर में हवन करने से हमारे सभी ग्रह मजबूत होते हैं, शुक्र ग्रह सबसे ज़्यादा मजबूत होता है। और हम जब तुलसा जी का प्रयोग करते हैं तो तुलसा जी की लकड़ियों का प्रयोग करने से हमारा बृहस्पति ग्रह मजबूत होता है। तो गाइस यहाँ पे तुलसा जी की सेवा करने से और विष्णु भगवान जी काफ़ी प्रसन्न होते हैं, हम पे आशीर्वाद देते हैं। तो इससे बृहस्पति और शुक्र दोनों ग्रह मजबूत होते हैं। तो इसलिए अपने घर में समय समय पर हवन करते रहना चाहिए। अगर आप पंडित द्वारा हवन करवाए तो बहुत ही श्रेष्ठ है, नहीं तो खुद भी अपने आप स्वयं से ऐसे हवन कर सकते हैं बहुत ही सरल आसान तरीके से। तो गाइस यहाँ पे देखिए मैंने आपको बताया कि कार्तिक माह में अगर आप तुलसा जी की लकड़ी से हवन करते हैं तो माता रानी और विष्णु भगवान दोनों का आशीर्वाद हमें शीघ्र प्राप्त होता है। तो लक्ष्मी माता की कृपा अगर आप पाना चाहते हैं तो कार्तिक माह में आप तुलसा जी की लकड़ी से हवन अवश्य करिएगा और तुलसा जी के दीपक की बाती ज़रूर बनाइएगा। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको मेरे ये वीडियो पसंद आ रहे होंगे और मेरे वीडियो आपको पसंद आते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट ज़रूर करिएगा। तो सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मैं आप लोगों के साथ होम रेमेडी और पूजा पाठ की वीडियो शेयर करती रहती हूँ, तो इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा। जल्दी मिलती हूँ दोस्तों मैं आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, राधे कृष्णा, जय माता की।